हेलो एवरीबॉडी आप सबके मैंने एक वीडियो बनाई थी कि जिन बच्चों के प्रैक्टिकल में अच्छे नंबर आए हैं, जैसे तीस में से ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी एट या फिर टेंथ की अगर बात करें तो बीस में से उन्नीस, अट्ठारह नंबर तो उनकी दोबारा चेकिंग होगी और सी बी एस ई इसके ऊपर एक्शन लेगी। तो उसके बाद बच्चों की कमेंट में देख रहा हूँ कि सर हमने तो मेहनत से किया था, एक बच्चे ने लिखा मैंने पैसे दिए थे नहीं तो फोड़ दूंगा, केस कर दूंगा सी बी एस ई के ऊपर। <laughs> तो स्कूल पैसे लेते हैं, वो कुछ स्कूल लेते हैं पैसे, बस अच्छे, तो वो जो एग्जामिनर साहब आते हैं उनके, लेकिन वो स्कूलों करना चाहिए, बट होता है थोड़ी बहुत गुरुदक्षिणा देने में कोई बुराई नहीं है। तो क्या सबके मार्क्स कट जाएंगे क्या? तो चूंकि मैं सबके कमेंट रिप्लाई नहीं कर सकता, 68 कमेंट थे इसी तरह के कि सर क्या हमारे मार्क्स कट जाएंगे, हमने तो अच्छी तरह से किया था, मेरा प्रैक्टिकल बहुत अच्छा हुआ था। तो मैं यहाँ पर एड्रेस करना चाहता हूँ उस बात को कि एक्चुअल में क्या होने वाला है। देखो, सी बी एस ई को शिकायत मिल रही है कि स्कूल जो है इलीगल तरीके से बच्चों को मार्क्स दे देते हैं और वो बच्चे उस लायक नहीं होते, मतलब वो थ्योरी में तो बहुत वीक होते हैं, प्रैक्टिकल में उनके फुल नंबर आ जाते हैं। और कुछ स्कूल अपने रिजल्ट को चमकाने के लिए वैसा करते हैं। तो अब क्या होगा, देखो, अगर किसी बच्चे के थ्योरी में अच्छे नंबर नहीं आते हैं, मतलब कई बच्चे तो ऐसे होते हैं थ्योरी में फेल हो जाएंगे और प्रैक्टिकल में फुल मार्क्स होंगे, तो पक्का वो फंसेंगे, स्कूल भी और बच्चे के भी दिक्कत होगी। बच्चा तो खैर जब थ्योरी में फेल है तो उसको कंपार्टमेंट या इंप्रूवमेंट देना पड़ेगा, स्कूल के खिलाफ कार्रवाई होगी उस केस में। जब ऐसा नहीं कि सबकी खिलाफ होगी, कोई डरने की बात नहीं है। मैंने एक मेल भी कर दिया सी बी एस ई को, ट्वीट भी करूँगा अभी कि प्लीज़ ऐसी कार्रवाई ना करें। पर हाँ, अगर सी बी एस ई को शिकायत मिलती है कि स्कूल के, मतलब स्कूल ने इलीगली नंबर दिए बच्चों को और थ्योरी में तो बच्चा जो है, थ्योरी में तो बच्चा फेल हो रहा है या उसके नंबर कम आ रहे हैं, लेकिन वो प्रैक्टिकल में उसको फुल नंबर दे रखे हैं, तब कार्रवाई पक्की होगी। तो अगर आपके साथ ऐसा है कि थ्योरी में कोई बच्चा फेल हो रहा है, उसको बिल्कुल परफॉर्मेंस वीक है और प्रैक्टिकल में उसको फुल नंबर दे रखे हैं क्यों किसी भी वजह से, तो उसको दिक्कत हो सकती है। जय हिंद।